G twenty शिखर सम्मेलन रविवार को समाप्त हो गया। इस सम्मेलन में जिस नेता ने सबसे ज्यादा सुर्खियां बटोरी वो हैं ब्रिटेन के प्रधानमंत्री Rishi Sunak. ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का सनातन रंग सबसे ज्यादा सुर्खियों में रहा। भारत आने से पहले से लेकर भारत से वापस लौटने तक सुनक कई बार सनातनी चोले में दिखे। तो आइए जानते हैं इन खास मौकों के बारे में। पहला मौका तब था जब भारत दौरे पर आने से पहले सुनक ने एक विशेष इंटरव्यू दिया। इसमें उन्होंने कहा कि उन्हें अपने भारतीय जड़ों और भारत से संबंधों पर बेहद गर्व है। उन्होंने कहा, मेरी पत्नी भारतीय है और एक हिंदू होने के नाते मेरा हमेशा भारत और भारत के लोगों से जुड़ाव रहेगा। मुझे अपने भारतीय जड़ों और भारत से अपने संबंधों पर बेहद गर्व है। भारत पहुंचने पर ब्रिटेन के प्रधानमंत्री एक बार फिर सनातन को प्रणाम करते हुए नजर आए। उन्होंने यहां पहुंचने के बाद समाचार एजेंसी ए एन आई को साक्षात्कार दिया। इस दौरान उन्होंने कहा, मुझे हिंदू होने पर गर्व है और मेरी परवरिश इसी तरह हुई है। उम्मीद है कि अपनी इस भारत यात्रा में मैं मंदिर भी जा पाऊँ। हाल ही में मैंने और मेरे भाई बहनों ने रक्षाबंधन मनाया। अभी भी मेरे पास बहुत सारी राखियां हैं। हालांकि इस बार वक्त की कमी की वजह से मैं अच्छी तरह से जन्माष्टमी नहीं मना पाया, लेकिन मैं मंदिर जाकर इसकी भरपाई ज़रूर कर सकता हूँ। सुनक ने ए एन आई को दिए इंटरव्यू के दौरान मंदिर जाने की उम्मीद जताई थी और कुछ समय बाद उनकी ये आस भी पूरी हो गई। Rishi Sunak और उनकी पत्नी Akshata Murthy सुबह सुबह akshardham mandir पहुंच गए। मंदिर में दर्शन करने के साथ ही दोनों ने गौ पूजा की और प्रधानमंत्री सुनक कलाई पर कलावा बांधते हुए भी नजर आए। ऋषि और उनकी पत्नी पैंतालीस मिनट तक मंदिर में रहे। ब्रिटिश पी एम Rishi Sunak और उनकी पत्नी अक्षता ने akshardham mandir में हाथ जोड़कर पूजा की। दोनों ने आरती भी की, जिसकी वीडियोज और फोटोज भी सोशल मीडिया पर सामने आई थीं। सुनक ने जमीन पर माथा टेक कर भगवान को नमन किया। इसके साथ ही ब्रिटिश पी एम ने संतों के साथ भी फोटो खिंचवाई। उन्होंने मुख्य मंदिर के पीछे स्थित एक और मंदिर में जलाभिषेक किया। akshardham mandir के निदेशक ज्योतिंद्र दवे ने कहा कि उनकी आंखों क्रियाओं में जो प्रेम भक्ति थी वो सच में एक भक्त की ही थी, एक राज्य के नेता की नहीं, एक प्रधानमंत्री की नहीं थी। सनातन को प्रणाम करते सुनक जब राजघाट पहुंचे तो एक बार फिर उन्होंने सबका दिल जीत लिया। सुनक नंगे पांव बापू को श्रद्धांजलि देने पहुंचे थे। उनकी आस्था और संस्कारों के प्रदर्शन ने उनको हिंदुस्तान में हीरो बना दिया। जानकारों का मानना है कि इस तरीके से जुड़ने वाले रिश्तों से भारत और ब्रिटेन के कूटनीतिक रिश्ते भी मजबूत होंगे। आपको बता दें कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री Rishi Sunak और बांग्लादेश की पी एम शेख हसीना की एक तस्वीर भी वायरल हुई थी, जिसमें ब्रिटिश पी एम सुनक घुटने पर बैठकर अपनी बांग्लादेशी समकक्ष से बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस तस्वीर ने इंटरनेट पर लोगों को काफी आकर्षित किया था। दिल को छू लेने वाली इस तस्वीर को लोग सोशल मीडिया पर भी साझा कर रहे हैं। Rishi Sunak के साथ उनकी पत्नी Akshata Murthy ने भी इस यात्रा के दौरान सबका दिल जीता। अक्षता के भारतीय पहनावे और सादगी की भी सभी ने चर्चा की। चाहे akshardham mandir के दौरे के दौरान हो या देश लौटने के दौरान, उनकी साड़ी पहनने की तस्वीरें सभी को काफी पसंद आई थीं। Video desk, Amar Ujala dot com.
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी।
अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।